आज हम इस पोस्ट में जानेंगे कि शेयर कैसे खरीदते हैं और शेयर खरीदने के नियम। इसके साथ ही हम यह भी जानेंगे कि शेयर खरीदने का तरीका क्या होता है एवं शेयर बेचने का तरीका क्या होता है। शेयर को अच्छी तरह से खरीदने और बेचने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए और शेयर को खरीदने का सही समय क्या है, चलिए जानते हैं शेयर कब खरीदे और कब बेचे। शेयर खरीदने का तरीका। शेयर खरीदने के लिए आपके पास सबसे पहले एक Demat Account होना चाहिए। अगर आपके पास में एक Demat Account नहीं है तो आप शेयर नहीं खरीद सकते। अगर आप नहीं जानते हैं कि Demat Account क्या होता है तो इसके लिए आप हमारी नीचे दी गई पोस्ट को पढ़ें। अगर आप Demat Account के बारे में जान गए हैं और आप अकाउंट खुलवाने के लिए प्रोसेस कर चुके हैं तो अब बारी आती है शेयर खरीदने और बेचने का तरीका जानने की।
शेयर कब खरीदे और कब बेचे। आप जिस फिनांस कंपनी या बैंक से अपना Demat Account खुलवाते हैं, वह आपको शेयर मार्केट के टर्मिनल पर शेयर को खरीदने और बेचने का एक सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करते हैं, जो कि एक वेबसाइट या मोबाइल ऐप हो सकती है। बस अब आपको उसमें जाना है और अपने Demat Account में पड़े पैसों की मदद से आप जिस भी कंपनी के शेयर को खरीदना चाहते हैं, वह खरीद सकते हैं। जब आप टर्मिनल पर जाते हैं तो आपके पास सॉफ्टवेयर में ऑप्शन आता है, जहां पर आप किसी भी कंपनी के शेयर को सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आप उस शेयर की कंपनी कंपनी पर जाते हैं तो आप उसी शेयर पर होने वाले शेयर के भाव में उतार और चढ़ाव को भी देख सकते हैं। अगर आपने शेयर खरीदने का मन बना लिया है तो आप टर्मिनल पर शेयर को Buy करने का ऑर्डर लगा सकते हैं। जैसे ही शेयर मार्केट में आपके Buy ऑर्डर से किसी का सेल ऑर्डर मैच होगा, वैसे ही आपके पास आपके द्वारा Buy किए गए शेयर आ जाएंगे और आपके अकाउंट में से पैसे कट जाएंगे।
शेयर खरीदने का समय। रोजाना शेयर मार्केट सुबह सुबह के सवा नौ बजे पर खुलता है और दोपहर के साढ़े तीन बजे पर बंद होता है। अगर आप शेयर मार्केट के अंदर शेयर को खरीदना और बेचना चाहते हैं तो आपको इसी समय के बीच में खरीदी और बेचने का काम करना होगा। शेयर मार्केट में शेयर खरीदने और बेचने का एक निर्धारित समय होता है। अगर आप शेयर मार्केट से शेयर को खरीदना या बेचना चाहते हैं तो आपको इस निर्धारित समय के बीच में ही सारे ट्रांजैक्शन करने होंगे। अगर आप निर्धारित समय के बीच में ट्रांजैक्शन नहीं करते तो आपके ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल नहीं होंगे। शेयर कैसे खरीदते हैं? शेयर खरीदने के लिए आपको सबसे पहले यह तय करना होगा कि आप किस कंपनी के शेयर खरीदना चाहते हैं। एक बार आपने यह तय कर लिया तो आपको शेयर खरीदने में बड़ी आसानी होगी। आप नीचे दी गई स्टेप्स को फॉलो करके शेयर खरीद सकते हैं।
First open demat account. सबसे पहले अपने Demat Account को ओपन करके टर्मिनल पर जाएं। Second search company. अब आप जिस कंपनी के शेयर को खरीदना चाहते हैं उसका नाम लिखकर सर्च करें। Third select company. जैसे ही आपको कंपनी का नाम मिल जाए तो उसको सिलेक्ट करें।
Fourth check share price. अब आप शेयर खरीदने से पहले उस कंपनी के शेयर की कीमत में हुए उतार चढ़ाव देख ले। इससे आपको पता चलेगा कि शेयर बाजार में इस शेयर की कीमत कितने रुपए ज्यादा हुई और कितने रुपए कम हुई। Fifth place buy order. इससे आपको सबसे बड़ा फायदा यह मिलेगा कि अगर आप यह जान जाते हैं कि शेयर की कम से कम कीमत कितनी जा रही है तो आप उस कीमत पर बाई ऑर्डर लगाकर छोड़ सकते हैं। Sixth Buy share. इससे यह होगा कि जैसे ही शेयर की कीमत उतनी गिरेगी वैसे ही आपका बाई ऑर्डर सक्सेसफुल हो जाएगा और आपके पास उस कीमत में शेयर आ जाएंगे। Seventh profit in share. आप एक सेल ऑर्डर लगा सकते हैं जिसमें आप उस कीमत को सेट कर सकते हैं जिस कीमत को आप पहले देख चुके हैं। जैसे ही आपके शेयर की कीमत बढ़ेगी आपके शेयर सेल हो जाएंगे और आपको प्रॉफिट मिल जाएगा। शेयर मार्केट चार्ट कैसे समझे? शेयर खरीदने से पहले आपको शेयर की हिस्ट्री देखना है, क्योंकि अगर आप शेयर की हिस्ट्री नहीं देखेंगे तो आपको यह कभी पता नहीं चलेगा कि आप उस शेयर को खरीद कर या बेचकर अपना मुनाफा कमा सकते हैं या नहीं।
शेयर खरीदने के फायदे। शेयर खरीदने के बहुत फायदे हैं। एक बार आप किसी कंपनी के शेयर को खरीद कर रख लेते हैं तो उस कंपनी के शेयर को आप चौगुनी और हजार गुना दाम में बेच सकते हैं, बशर्ते आपने कंपनी के शेयर को कम कीमत में खरीदा हो, क्योंकि अगर आपने उस कंपनी के शेयर को ज्यादा कीमत में खरीदा और भविष्य में उस कंपनी के शेयर की कीमत और भी ज्यादा कम हो गई तब आपको ऐसी स्थिति में नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसलिए हमेशा किसी भी शेयर को खरीदने से पहले उसकी हिस्ट्री को जांच लें और यह पता लगा लेंगे उस शेयर की कीमत कितनी हमेशा रहती है और उसकी कितनी कम कीमत जाती है।
किस कंपनी के शेयर खरीदे, कौन सा शेयर खरीदने लायक है, यह बता पाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि हर रोज बदलती कीमत के कारण हर एक शेयर आपको खरीदने लायक लगेगा और उसकी कीमत बढ़ जाने पर आपको वह शेयर एक नुकसान का सौदा साबित लगेगा। इसलिए यह आप पर निर्भर करता है कि आप उससे कितना प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, क्योंकि अगर आपने एक बार यह तय कर लिया कि आप कितना प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो आप उसी प्रॉफिट की कैलकुलेशन के आधार पर किसी भी शेयर को चुन सकते हैं जो शेयर आपके प्रॉफिट की कैलकुलेशन पर खरा साबित होता है, तो उसे आप खरीद सकते हैं और फिर बाद में बेचकर मुनाफा कमा सकते हैं।
फिर भी अगर आप जानना चाहते हैं कि खरीदने लायक कौन से शेयर है तो आपको हम यही सलाह देना चाहेंगे कि आप बैंक निफ्टी या फिर सेंसेक्स में इन्वेस्ट करें। इससे आपका पोर्टफोलियो बढ़ेगा और आप अगर कंपनी के लिए नहीं जाएंगे तो आपको घाटा कम होगा। आपको बैंक निफ्टी या सेंसेक्स खरीदने पर इतना ज़्यादा रिसर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप बड़ी ही आसानी से बैठे-बैठे मुनाफा कमा पाएंगे।
शेयर खरीदने के नियम। शेयर खरीदने के कुछ नियम हैं, अगर आप उनका पालन करते हैं तो आप बड़ी ही आसानी से शेयर खरीद पाएंगे, लेकिन अगर आप शेयर खरीदने के नियम नहीं फॉलो करते तो आपको इसमें नुकसान उठाना पड़ सकता है। सबसे ज्यादा रिटर्न देने वाले share Sensex and Nifty. Share खरीदने का सही समय दोपहर के सवा दो बजे दोपहर। शेयर खरीदने से पहले क्या देखें? शेयर की प्राइस हिस्ट्री। शेयर कब खरीदना चाहिए? सुबह के सवा नौ बजे से दोपहर के साढ़े तीन बजे तक। अब आप जान गए हैं कि शेयर कब खरीदे और कब बेचे और शेयर खरीदने के नियम, तो अब आप बड़ी ही आसानी से शेयर मार्केट के खुलने के सही समय से लेकर उसके बंद होने के समय के बीच में आप शेयर खरीद सकते हैं। साथ ही आपने जान लिए है कि किस प्रकार का शेयर खरीदने लायक होता है, इसलिए अब आप शेयर मार्केट में शेयर खरीद के अपना प्रॉफिट बना सकते हैं। डॉट अगर आपको यह पोस्ट अच्छी लगी तो इसे अपने प्रियजन के साथ शेयर करें।